हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका वापस से चाय और Code, और हमारा मेगा प्रोजेक्ट चल रहा है। इस वीडियो का टारगेट है सबसे पहले तो सिर्फ 300 कमेंट्स। इस वीडियो के अंदर आपको थोड़ा सा आरटीई के बारे में बताएंगे, रियल टाइम एडिटर जिसको बोलते हैं, काफ़ी अलग-अलग तरह के आपके पास आते हैं। हमारा वाला थोड़ा सा ईजी है काम करना, लेकिन एक प्रॉब्लम यहाँ पे भी है। अब देखिए, अभी तक हम क्या कर रहे थे, एक इनपुट बॉक्स सेपरेट बना रहे थे, फॉर्म जब चाहिए था तो इनपुट बॉक्स को ले रहे थे, और जो हमारा हुक है फॉरवर्ड वाला वो सीधा सा काम कर रहा था, मैं रेफरेंस दे रहा था पेरेंट के अंदर, तो कुछ करना ही नहीं पड़ रहा था, अपने आप सारा काम हो रहा था, <laughs> अपने पास सारा ईजिली हो रहा था। आ, लेकिन अब यहाँ पे भी सेम प्रॉब्लम है कि हमारे पास एक्चुअली में जो आर टी ही वो तो एक सेपरेट कंपोनेंट बनेगा, और या तो उसको आप रैप करिए पूरा फॉरवर्ड वाले हमारे हुक के अंदर और फिर उसका एक्सेस लीजिए, लेकिन क्योंकि हमारे पास यहाँ पे react हुक फॉर्म है तो उसके अंदर भी सेम टेक्निक कैसे की जाती है वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। और फॉर्म थोड़ा सा इंटरेस्टिंगली डिज़ाइन करेंगे, क्योंकि यही सेम फॉर्म आपके पोस्ट सबमिट के लिए भी काम आएगा, एडिट में भी यही काम आएगा, एग्जैक्टली सेम कंटेंट ही तो है, तो एडिट करना है तो सारी वैल्यूज़ लोड करके उसको दे दो, और अगर नया क्रिएट करना है तो एम्प्टी वैल्यूज़ दे दो। और थोड़ा सा स्लग वगैरह के बारे में भी हम देखेंगे कि किस तरह से हम एक्चुअली में थोड़ा सा यूज़ इफेक्ट का इंटरेस्टिंग एक एग्जाम्पल लेंगे। इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है वो एग्जाम्पल काफ़ी, तो वो एग्जैक्ट एग्जाम्पल यहाँ पे भी लिया है, एक यूज़ केस हमने लिया है। और हम क्या करेंगे, एक इनपुट फॉर्म को ट्रैक करेंगे और उसके बेसिस पे एक स्लग को हम डिज़ाइन करेंगे। कहीं पे भी अगर वो स्पेस ऐड करता है तो हम उस स्पेस की जगह एक डैश ऐड कर देंगे। तो बड़ा ही सिंपल है, तो उसको भी हम देख लेते हैं, बड़ा ही सिंपल सा काम है, इतना ज़्यादा कुछ कॉम्प्लेक्स है नहीं। तो चलिए सबसे पहले हम कंपोनेंट बनाते हैं अपने। तो कंपोनेंट पे राइट क्लिक करके एक न्यू फाइल बनाते हैं। आ, ये जो फाइल है एक्चुअली में राइट क्लिक न्यू फाइल, हाँ जी अभी लिख रहे हैं, तो ये हमारा आर टी ई है, तो आर टी ई कैप्स में लिख देते हैं डॉट जे एस एक्स, क्योंकि जे एस एक्स तो है ही <laughs> इसमें तो क्या ही रोक सकते हैं, ठीक है। अब ये जो है ना यहाँ पे आर एफ सी ई हम दे देते हैं और एक्चुअली में डायरेक्ट ही एक्सपोर्ट कर लेते हैं ताकि ईजी रहे थोड़ा सा आ, समझने में। एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट ये लीजिए। अच्छा, react तो हमारे पास आ गया है, react ही चाहिए। अब हमें दो चीज़ें चाहिएगी एक्चुअली में। आ, पहली तो बहुत आसान है, हमें क्या है कि पहली तो चीज़ है एडिटर। ये लीजिए एडिटर। अभी एडिटर कहाँ से मिला है एक्चुअली में आपको, ये एडिटर आपको मिला है ये जो टाइनी एम सी ई इंस्टॉल करा था यहाँ से। अब देखिए एडिटर जो है ना वो बड़ा ही बेसिक है एक्चुअली में, अगर आपको सिर्फ एडिटर ही यहाँ से रिटर्न करना था तो बहुत ही आसान काम है। आप चाहें तो डॉक्यूमेंटेशन भी इसका पढ़ सकते हैं। अगर सपोज करिए मुझे सिर्फ एडिटर रिटर्न करना था तो मैं इस तरह से एडिटर रिटर्न कर सकता हूँ, इसको ही आप कर सकते हैं। और इसके अंदर वैल्यूज़ होती है कुछ कि आपको कौन कौन सी वैल्यू चाहिए। तो एक तो आपके पास ये इनिशियल वैल्यू वाला कॉन्सेप्ट है कि बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर क्या है, तो मैं यहाँ पे कुछ मैसेज भी दे सकता हूँ, डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी अगर मेरे पास है तो वो भी दे सकता हूँ इस तरह से। और एक जो आपके पास चीज़ आती है वो है इनिट, कि आप इनिशियलाइज होते ही इसके अंदर क्या क्या वैल्यूज़ चाहते हैं वो आप इसके अंदर बता दो। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे जैसे ब्रांडिंग दे सकते हैं, तो ये सारे आपको देखने पड़ेंगे, इसके ऊपर कोई ऑप्शन नहीं है। तो जैसे हमने दे दिया कि ब्रांडिंग क्या करो, इसको फॉल्स कर दो यहाँ पे, ये लीजिए, ब्रांडिंग की वैल्यू को हमने फॉल्स कर दिया। यहाँ पे शायद एक और कर्ली ब्रेसेस लगेगा क्योंकि ये फर्स्ट जो वैल्यूज़ है ये प्रॉपर्टीज़ है। हाँ जी, ये फर्स्ट वाला लगेगा ही। ओके, तो ये हो गया हमारे पास वैल्यू, फर्स्ट ब्रांडिंग हो गया। इसी तरह से आपको हाइट कितनी देनी है, हाइट भी ऑप्शन है, 500 दीजिए, पिक्सल्स वगैरह में काउंट होती है। सपोज करिए हम यहाँ पे 500 ही दे देते हैं, पिक्सल्स बाय डिफ़ॉल्ट होता है इसके अंदर। और भी और वैल्यूज़ है, आप इसके अंदर मेन्यू बार आपको चाहिए नहीं चाहिए, तो ये सारे तो हमें पूछने ही पड़ेंगे उससे कि क्या क्या वैल्यूज़ है इसके अंदर, कैसे कैसे डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना पड़ेगा, बेसिक सी बात ये है। अच्छा, इसके अलावा आप प्लगइन्स भी इसको दे सकते हैं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। प्लगइन्स में क्या होता है कि आपको क्या क्या वैल्यूज़ चाहिए वो सारी दे दो। जैसे सजेशन में इसने दे दिया कि आप इसके अंदर लिस्ट भी दे दो, एंकर्स भी दे दो, वर्ड काउंट भी यूज़र को दे दो, तो जितने आपको चाहिए डॉक्यूमेंटेशन में से देख के और निकाल लो, बस यही है। अच्छा, इतना ही नहीं, आपको टूल बार एक्सेस भी मिलता है इसके अंदर। ये लीजिए टूल बार, और टूल बार के भी आपको सजेशन में मिल जाएगा कि क्या क्या टूल बार की वैल्यूज़ है। तो देखिए अंडू दे दो, रीडू दे दो, फॉर्मेटिंग का ऑप्शन, बोल्ड, तो बस ये। तो ये तो हमने देख लिया कि ठीक है, इसमें तो आ, कोई दिक्कत नहीं है, हम एडिटर तो समझ गए कि ये वाला काम तो है बड़ा आसान। ठीक है, अब इसको करते हैं हम वापस से डिलीट। क्यों जी, क्यों डिलीट कर रहे हैं, बढ़िया तो काम हो रहा था। आ, तो हाँ जी, काम तो बढ़िया ही हो रहा था, उसमें तो <laughs> कोई दो रात ही नहीं। इसको एक बार टेस्ट करके हम कर लेते हैं ताकि एरर ना आए। ठीक है, आ, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि आपका एडिटर सेपरेट जगह डिज़ाइन हो रहा है एज ए सेपरेट कंपोनेंट, इसको कहीं ना कहीं यूज़ भी तो करोगे, तो कोई फॉर्म में, कोई पोस्ट फॉर्म में, कहीं ना कहीं तो यूज़ करेंगे। तो वहाँ से मेनली ये मुद्दा ये है कि हमारा रेफरेंस कैसे इसका मिलेगा, तो वो एक एक्चुअली में इंटरेस्टिंग चीज़ है। उसके लिए क्या है, क्योंकि हम react फॉर्म यूज़ करें, वैसे तो आप चाहें तो आ, हमारा जो सेम फॉरवर्ड हमने फॉर्म हुक यूज़ किया था उसको यूज़ करके काम चला लो, बट क्योंकि इस तरह के काम आप करोगे तो एक्चुअली में एक और हमें चीज़ पढ़नी पड़ेगी, वो है कंट्रोलर। अब ये कंट्रोलर क्या है, react हुक फॉर्म से मिलता है। ठीक है जी, कंट्रोलर आपको यहाँ से मिलता है, तो कंट्रोलर के बारे में भी बताइए। तो यहाँ पे देखिए कंट्रोल्ड इनपुट नाम से एक अपना पूरा सेक्शन है यहाँ पे। तो यहाँ पे इन्होंने बोल रखा है कि ये जो कंट्रोलर है ना, ये एग्जैक्टली वही सेम काम है, react हुक फॉर्म से ही आता है। और कंट्रोल्ड इनपुट क्या है, the library embraces the uncontrolled component and native HTML input. तो जो काम हम वहाँ पे कर रहे थे वही सेम डेफिनेशन में लिखा हुआ है। However, it's hard to avoid working with external control components such as React Select and D, ये तो सब अलग कंट्रोलर्स है। तो इस काम को स्ट्रीमलाइन प्रोसेस के लिए कहते हैं कि आपको हुक वुक की ज़रूरत नहीं है। अगर काम में लेना है तो ले सकते हैं, बट एक्चुअली में यहाँ पे अगर आप ले रहे हैं तो उसको ज़रूरत नहीं है। आप क्या करिए, इस कंट्रोलर के अंदर सब कुछ यहाँ पे ऐड कर दीजिए, जो भी आपके कंट्रोलर्स है, और क्या आपको रेंडर करना है वो फील्ड चेक बॉक्स वाला है, जो भी है वो फील्ड आप मेरे को दे दीजिए इस तरह से। और वही फील्ड का आपको ये इस तरह से देना पड़ेगा। एक कॉल बैक है जिसके अंदर कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम फील्ड्स ले लेंगे, उसके अंदर आपको कुछ और भी लेना है तो आप ले सकते हैं। एक्चुअली मैं यहाँ पे की वैल्यू पेयर होता है, तो आपको क्या क्या फील्ड के ऊपर ऑन चेंज पे कोई इवेंट चाहिए या किस तरह से चाहिए उसका आप कंट्रोल ले सकते हो। एक एग्जांपल आपको मैं करके दिखाता हूँ यहाँ पे, वो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है और समझ में भी आता है। <laughs> ठीक है, आ, तो पहली बात तो ये कि आप इसके अंदर इनपुट क्या क्या लोगे। जब भी इसको कोई कॉल करेगा, एक तो मैं लूँगा नेम, तो आप मुझे नेम बताओगे इसके अंदर क्या है। अब एक और जो चीज़ यहाँ पे लेंगे वो लेंगे कंट्रोल।
अच्छा ये कंट्रोल आएगा कहाँ से? ये कंट्रोल ही एक्चुअली में react हुक फॉर्म से आता है और यही कंट्रोल रिस्पॉन्सिबल है इसकी सारी स्टेट वगैरह को उस फॉर्म में ले जाने के लिए। ये तो अभी कंपोनेंट है तो कंपोनेंट से फॉर्म में। तो ये कंट्रोल कहाँ से पास करोगे? जब इस आरटी को हम यूज़ करेंगे वहाँ पे, ठीक है? थोड़ा सा हाँ मानता हूँ नई इन्फॉर्मेशन है, बट देखिए ट्यूटोरियल्स है इसलिए ना कि नई इन्फॉर्मेशन हो, सारी पुरानी इन्फॉर्मेशन देंगे तो कैसे काम चलेगा। अच्छा यहाँ पे क्या है, एक हम डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी ले लेते हैं ताकि अगर कोई और इसको यूज़ करे तो इस तरह से कर लें, बाकी रेस्ट तो हमें ज़रूरत नहीं है, बट अगर हो तो प्रॉप्स ले सकते हैं, कोई इशू वाली बात नहीं है। डिफ़ॉल्ट इन्फॉर्मेशन हम क्या बोलते हैं इसको, एम्प्टी दे देते हैं कि ठीक है नहीं चाहिए और बाकी इन्फॉर्मेशन, तो एस्केप कर लेते हैं। अच्छा ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई। इंपॉर्टेंट इसमें यही है सिर्फ आपका कंट्रोल, जो कि एक्चुअली में इस कंपोनेंट से कंट्रोल पास ऑन करेगा जो भी इसको कॉल करेगा उसके अंदर। अब इसको यूज़ कैसे करना है वो भी बड़ा ईजी है। तो पहले एक बार यहाँ चलते हैं हमारे डिव के अंदर, इसको विड्थ दे देते हैं, class name W dash full, जैसे हम वो इनपुट्स बना रहे थे ऑलमोस्ट सेम उसी तरह से। सबसे पहले बात आती है लेबल की, तो लेबल के अंदर क्या करना है, वही अपनी javascript इंजेक्ट करो और बोलो लेबल अगर है तो लेबल दे दीजिए। उसी तरह से तो यहाँ पे लेबल की हमारे पास क्लासेस ना थोड़ी सी अलग है। लेबल हमने डिज़ाइन किया था तो कुछ क्लासेस अलग आई, तो हमने सोचा अलग दे देते हैं। इनलाइन ब्लॉक हमने लिया और उसके बाद मार्जिन बॉटम वन और पैडिंग लेफ्ट साइड में हमने वन ली और उसके बाद हमने लेबल दे दिया यहाँ पे। तो इतना काम तो ठीक है, हमें समझ में आया कि लेबल दे दिया, <laughs> इसमें तो कोई ज़्यादा दिक्कत ही नहीं। अब आती है असली बात हमारे कंट्रोलर की। कंट्रोलर हम सेल्फ क्लोजिंग ले लेते हैं, ठीक है जी। अब कंट्रोलर क्या है, आ, पूरा का पूरा कंट्रोल यहाँ से पास करेगा कहीं और। तो कंट्रोलर आपको तीन चार चीज़ें देता है। आप देखेंगे यहाँ पे कंट्रोलर पे आप नेम भी दे सकते हैं, एक कंट्रोल भी दे सकते हैं जो कि पेरेंट कंपोनेंट कॉल करेगा, रूल्स भी आप डिफाइन कर सकते हैं और रेंडर एलिमेंट भी डिफाइन कर सकते हैं। तो एक एक करके तीनों चारों को हम डिफाइन करते हैं। सबसे पहले तो नेम वैल्यू ले लेते हैं। अब नेम के अंदर क्या है कि हम एक्चुअली में आ, जो ये नेम पास हुआ था हम इसी नेम को यूज़ कर लेंगे। तो या तो ये नेम दे देते हैं, एक्चुअली मैं कर्ली ब्रेसेस में लिखना पड़ेगा क्योंकि वेरिएबल है। नेम ले लेते हैं, अगर नेम नहीं है तो यहाँ पे हम क्या बोल देते हैं, उसको कंटेंट बोल देते हैं। आपका जो मन करे बोलिए, स्ट्रिंग है और कुछ भी नहीं है। ठीक है जी, इतना काम हो गया। अब ये जो चीज़ है कंट्रोल, ये कंट्रोल देगा पेरेंट एलिमेंट। तो जो भी पेरेंट एलिमेंट इसको कॉल करेगा हम एज इट इज़ यहाँ पास कर देंगे ताकि वो पूरा कंट्रोल ले पाए, जितने भी इवेंट्स हो रहे हैं, इसकी स्टेट है, इसके अंदर वैल्यूज़ क्या है, डेटा क्या है, वो सारा का सारा ले पाए। अब जो सीखने लायक यहाँ चीज़ है कैसे एलिमेंट्स रेंडर करते हैं, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। देखिए यहाँ पे क्या करिए, सबसे पहले तो एक कॉल बैक डाल दीजिए, ये लीजिए कॉल बैक और इस तरह से ये कॉल बैक है हमारा। अब इस कॉल बैक के अंदर वैल्यूज़ कैसे डालते हैं वो मैं आपको बताता हूँ कि आपको ट्रैक क्या क्या करना है और कितने कितने फील्ड्स हैं आपके पास, वो सब। देखिए बोलते सभी को यहाँ पे फील्ड ही हैं, लेकिन फील्ड पे अलग अलग प्रॉपर्टीज़ आपको लेते हैं, जैसे ये यूज़ एपीआई हुक्स वगैरह और भी काफ़ी इन्होंने एग्जाम्पल दे रखे हैं। एक्चुअली मैंने भी यहीं से देखा है, ऐसी कुछ बात नहीं है, अलग अलग सर्विसेज के थ्रू काफ़ी स्कीमा वैलिडेशन। तो देखिए सबसे ईजी क्या है, यहाँ पे हमारे पास एक कर्ली ब्रेस लेते हैं और एक हमारे पास फील्ड होगा। अब फील्ड के ऊपर ट्रैकिंग क्या लगानी है वो इस तरह से लगाई जाती है, जो भी इवेंट की ट्रैकिंग आपको लगानी है।
On blur on change suggestion दे रहा है, तो मुझे अभी ऑन चेंज की लगानी है कि इस फील्ड के अंदर कुछ भी चेंज अगर होता है तो मुझे इन्फॉर्म कर देना रेंडर के साथ। तो हम उस फील्ड का ऑन रेंडरिंग यहाँ पे देख रहे हैं, इसी तरह से बेसिक हो गया। अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे क्या करना है, जो भी एलिमेंट आपको रेंडर करवाना है। रेंडर से मेरा मतलब है इनपुट फील्ड हो तो इनपुट ले लो, एडिटर हो तो एडिटर ले लो। अब एडिटर के बारे में अभी हमने जस्ट देखा, वो का वो सेम एग्जाम्पल है हमारा कि ये हमारा एडिटर है, इस तरह से हमने वैल्यूज़ ली है और ये हमने उसको सेल्फ क्लोजिंग कर दिया है। अब देखिए एडिटर की ऑलरेडी हमने बात कर ली है कि उसके अंदर ये हमारे पास हाइट हो गई, मेन्यू बार हो गया, और भी कुछ वैल्यूज़ अगर आपको चाहिए तो जैसे इनिशियल वैल्यूज़ के अंदर क्या रखनी है आपको, तो हमारे पास पता है हम डिफ़ॉल्ट वैल्यू रख देते हैं क्योंकि यही वैल्यू हमने ली है तो उसी को रख देते हैं, अगर कुछ नहीं है तो एम्प्टी कर देंगे। हाइट हमने ले ली, मेन्यू बार, मेन्यू बार भी दे देते हैं, यूज़र को क्यों ही रोकें, तो ये लीजिए ट्रू दे दिया। प्लगइन्स की लिस्ट आपके पास है, मेरे पास एक एरे है प्लगइन का, तो मैं एक्चुअली मैं उस एरे को ले आता हूँ जो कि हमने एक्चुअली में यूज़ किया था। आपका मन करे उसमें कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। ये लीजिए पेस्ट कर दिया, तो ये हमारी प्लगइन्स की सारी वैल्यू, मैं इमेजेस भी चाहता हूँ, एंकर भी चाहता हूँ, तो जितने भी उसमें ऑप्शन थे हमने क्या करा, सीधा का सीधा देखा कि किस तरह से उसमें डॉक्यूमेंटेशन में लिखा और सारे के सारे हम ले आए उसके अंदर जो भी वैल्यूज़ थी एज it is. तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, और भी टूल बार के ऑप्शंस भी यहाँ ले आते हैं, तो टूल बार के सारे के सारे ऑप्शन स्ट्रिंग से ये ले आते हैं। तो ये रहा टूल बार, हाँ पूरे एज it is यही हैं, सजेशन में भी आई थिंक सेम ही आए हैं, तो ये है। अच्छा, इसके अलावा और भी ऑप्शन है, ऐसा नहीं कि इतना ही है, जैसे कंटेंट स्टाइल भी एक है, और भी है कंटेंट ब्लॉक भी आपको सजेशन में दिख ले होंगे, ब्लॉक फॉर्मेट भी है कि हेडर पैराग्राफ और कुछ भी चाहिए, तो ये तो डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे लाते हैं एक कंटेंट स्टाइल, और कंटेंट स्टाइल भी हमारे पास है कि कौन सी वैल्यूज़ हैं, तो उसको भी हम ले आते हैं। कुछ नहीं, उसके अंदर बॉडी वगैरह चेंज करिए बस, और कुछ भी नहीं करा है, इतना कोई खास काम किया नहीं उसमें। ये लीजिए, तो body, font, font size, default values वो दिया है। अच्छा, अब क्या है, देखिए ये ऑन एडिटर चेंज, एडिटर पे कुछ भी चेंज होता है तो यहाँ पे हमने एक वैल्यू लगा रखी है, आ, वो है हमारी कहाँ गई, ये रही फील्ड। तो फील्ड पे ऑन चेंज, इसी को हम यूज़ करेंगे, अभी जस्ट करके दिखाऊंगा, इसी को हम यूज़ करेंगे। तो ये थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट है कि एडिटर में कुछ भी चेंज हो तो हमारे फील्ड जो है वो गवर्न हो रहे हैं ऑन चेंज से। तो जो भी मेथड आप यूज़ करें एज it is use कर लीजिए यहाँ पे। आ, मानता हूँ थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, बट देखिए फंक्शनलिटी एडिशनल डाल दी है तो थोड़ा सा डॉक्यूमेंटेशन और ये सब पढ़ना पड़ेगा कि किस तरह से वैल्यूज़ आती है। तो यहाँ तो हो गया हमारा फर्स्ट काम कि ठीक है इस तरह से आता है। अब इसको यूज़ कैसे करना है, जब भी आप एडिटर वगैरह यूज़ करेंगे तो करना कुछ भी नहीं है, एडिटर्स इसका आरटीई का सिर्फ क्या है, लेबल हम वहाँ पे देंगे और कंट्रोल हम ले लेंगे उसका। ठीक है, अब कंट्रोल वगैरह कैसे लेते हैं उसका भी देखते हैं। तो इसको एक बार सेव करते हैं और एक हम नया पोस्ट फॉर्म बनाते हैं। कंपोनेंट के अंदर हम क्या करेंगे, फोल्डर ही बना लेते हैं क्योंकि ये काफ़ी जगह हमारा काम आएगा, थोड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। पोस्ट फॉर्म, और इस पोस्ट फॉर्म के अंदर हमें पोस्ट फॉर्म बनाना है, तो न्यू फाइल बना लेते हैं, पोस्ट Form dot J S X ठीक है जी। अब यहाँ से थोड़ी कहानी आपको क्लियर होगी कि एक्चुअली में क्या क्या वैल्यूज़ है ऑन चेंज क्या है कंट्रोल क्या है, वो सब यहाँ से आपकी थोड़ी कहानी क्लियर होती है। react तो लेंगे लेंगे और यहाँ पे एक्चुअली में एक यूज़ कॉल बैक भी लगेगा उसको भी आगे जाके हम हैंडल करेंगे। यहाँ पे फंक्शनैलिटी थोड़ी सी एक्स्ट्रा है। अब देखिए, एक तो आपके पास यहाँ पे आएगा use form. Use form actually में हमारे पास आता है react हुक फॉर्म से। एक्चुअली में अभी नहीं है हमारे पास, हाँ react हुक फॉर्म से, ठीक है जी, इसको भी यूज़ करेंगे। आ, कुछ बटन्स वगैरह हमें चाहिएंगे, तो ये लीजिए बटन आ गया है हमारे पास में, बटन आ गया है, इनपुट आ गए हैं, इनपुट भी चाहिएंगे क्योंकि इस फॉर्म के अंदर काफ़ी और चीज़ें भी हैं। सेलेक्ट भी चाहिए, फॉर्म, फॉर्म कंपोनेंट्स नहीं, यहाँ से तो नहीं आएंगे ये सब। ओके, बैक जाते हैं, डॉट डॉट स्लैश और इंडेक्स, हाँ जी इंडेक्स से ले लेते हैं। ओके, सिर्फ इतना ही नहीं, एक आर टी ई भी चाहिएगा। आर टी हमने इसके अंदर एक्सपोर्ट नहीं कर रखा, इसलिए हमें मिला नहीं है। Import R T E, R T E से ले लिया और इसको एक्सपोर्ट कर देते हैं। ये लीजिए, अब होपफुली हमें मिल जाएगा यहाँ पे कि आपके पास आर टी ई है। ये लीजिए आर टी आ गया। ओके, ऐप राइट की सर्विसेज भी लगेगी क्योंकि एक्चुअली में डेटा कलेक्ट करके सेंड तो ऐप राइट को ही करना है, तो उसकी सर्विसेज तो लगेगी लगेगी। डिस्पैच वगैरह का देखेंगे बाद में, अभी तो चाहिए app write service. Okay, app write service ही बोला था ना हमने इसको। ऐप राइट के अंदर जाके कॉन्फ़िग में हमने इसको सर्विस बोला था एक्चुअली में। कॉन्फ़िग के अंदर सर्विस ही बोला था, ऐप राइट सर्विस भी बोल सकते हैं क्योंकि एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट है, सर्विस ही बोल लेते हैं इसको, ऐप राइट सर्विस बोल लेते हैं चलिए अभी के लिए तो। और ये आएगी हमारे पास में कहाँ से, डॉट डॉट स्लैश, एक और डायरेक्टरी बैक जाना पड़ेगा, ऐप राइट के अंदर जाना पड़ेगा और ऐप राइट के अंदर हमारे पास है कॉन्फ़िग। ठीक है जी, ऐप राइट की सर्विस तो हमारे पास आ गई है। बेटर है हमें नाम उसका ऐप राइट सर्विस ही देना चाहिए था, बट सर्विस भी देंगे तो भी चलेगा। ओके, और क्या चाहिए, नेविगेटर सेलेक्टर चाहिए। ठीक है जी, use navigate react router DOM से आ जाएगा और एक सेलेक्टर भी चाहिएगा, इन्फॉर्मेशन तो चाहिएगी। यूज़ सेलेक्टर, ठीक है, uh, यहाँ से तो नहीं चाहिए, सेलेक्टर कहाँ से मिलेगा, हाँ जी यहाँ से ये वाला चाहिए। ओके, अब आते हैं एक एक करके फंक्शनैलिटी पे बात। पहले जो बेसिक काम है वो तो कर ही लेते हैं। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है जो आपको सीखने लायक है उसी को सबसे पहले हैंडल करते हैं। हमें कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिएगी, कहाँ से चाहिएगी, जो आपका यूज़ फॉर्म है यहाँ से।
कि जब भी आप फॉर्म यूज़ करेंगे इसी तरह से आपको इन्फॉर्मेशन चाहिएगी, ये लीजिए। अब क्या क्या देता है आपको यूज़ फॉर्म? देखिए यूज़ फॉर्म आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन दे सकता है, डिपेंड्स आपको क्या क्या यूज़ करना है। अभी तक जो हमने देखा था, एक तो रजिस्टर देखा था, ठीक है जी, एक हमने देखा था हैंडल सबमिट, ये लास्ट वीडियो में देख चुके हैं। लेकिन आपको वॉचिंग कैपेबिलिटीज़ भी देता है कि किसी फील्ड को अगर आपको कंटिन्यूसली मॉनिटर करना है तो आपको वॉच कैपेबिलिटीज़ भी देता है। आप किसी भी फॉर्म के साथ वॉच लगा सकते हैं। यूज़ कैसे करना है वो हम देखेंगे। उसके बाद आपकी सेट वैल्यू भी दे सकता है। किसी भी फॉर्म के अंदर कोई वैल्यू सेट करनी है तो हम डायरेक्टली वैल्यू लिख के नहीं करते हैं, क्योंकि अब हम फॉर्म्स जो हैं react के फॉर्म्स यूज़ कर रहे हैं, react हुक फॉर्म, तो इसी तरह से वैल्यूज़ को सेट किया जाता है। अगर किसी फॉर्म का आपको कंट्रोल चाहिए तो यहाँ पे भी आपको ये डायरेक्टली कंट्रोल मिलता है। यही कंट्रोल हम पास करेंगे as it is R T में, तो वहाँ से जो भी सिंटैक्स है जो सब है वो मुझे कंट्रोल मिल जाएगा। और एक और चीज़ चाहिए गेट वैल्यूज़, तो जितने भी फॉर्म की अगर आपको कोई वैल्यूज़ कभी भी ग्रैब करनी है सारे फॉर्म्स की या जिसकी भी, तो आप यहाँ से ले सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गया हमारा यूज़ फॉर्म। अब यूज़ फॉर्म के अंदर एक्चुअली में आप एक ऑब्जेक्ट भी पास कर सकते हैं जिसके अंदर आप जो भी वैल्यूज़ देना चाहें वो दे सकते हैं। अब देखिए मैं देता हूँ डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़। अब डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ क्या है? डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ वो सारी वैल्यूज़ हैं जो एक्चुअली में हम यूज़ करेंगे। अभी यहाँ पे इसने सजेशन में कुछ भी दे दिया है, उसका हम चिंता बाद में करेंगे। अभी तो हम सिर्फ एक टाइटल रख लेते हैं ताकि हम कंफ्यूज ना हो। तो ये टाइटल हमने ले लिया है, ये सारी डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ है जो हम काम में लेंगे। ओके, ठीक है, अभी शायद ठीक है यहाँ पे। ओके, आपको क्या क्या इश्यूज़ हैं यहाँ पे आ गए हैं हम। ये तो यूज़ फॉर्म है, ये यूज़ फॉर्म का एंड हो रहा है। ओके, देखते हैं एक बार सजेशन में क्या आ रहा है। एक कॉमा चाहिए यहाँ पे, यहाँ क्यों कॉमा चाहिए आपको? ओके, देखते हैं एक बार इसको भी चेक किया जाए कि कहाँ पे इनकी एरर्स आ रही है। ओके जी, छोटी सी एरर थी, एक करली ब्रेसेस हम यहाँ मिस कर रहे थे तो फाइनली करली ब्रेसेस आ गया है। ठीक है, अब ये जो डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ है ना, इनको किस तरह से लिखा जाता है वो भी आप देख लीजिए यहाँ पे। देखिए डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ के लिए पहले तो कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिएगी हमें। अब वो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आएगी कहाँ से? तो इन्फॉर्मेशन कहाँ से आएगी? एक्चुअली में हमें एक पोस्ट चाहिएगा और हम देखेंगे कि देखिए अगर हम पहले क्वेरी करके देखेंगे, क्योंकि हो सकता है यूज़र इस फॉर्म पे आया हो एडिट करने के लिए या फिर यूज़र आया हो एक नई वैल्यूज़ को देने के लिए। तो नई वैल्यूज़ को अगर लेने आया तो ठीक है, एम्प्टी दे सकते हैं, लेकिन हो सकता है वो एडिट करने आया हो। तो इन केस अगर वो एडिट करने आया है तब हमें यहाँ पे कुछ डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ देनी पड़ेगी उसको। और डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ क्या, जो भी डेटाबेस से आएगी या ऐप राइट से हमारे पास वैल्यूज़ आएगी। अच्छा, अब एक नया सवाल आता है कि ठीक है, आ, हम इस फॉर्म को ही रीयूज़ करने वाले हैं, तो ये बताइए कि ये वैल्यूज़ आएगी कहाँ से? जो भी इस फॉर्म को यूज़ करेगा वो पास करेगा मेरे पास। सिंपल सी बात है, मेरे को कोई सपने थोड़ी ना आएंगे कि अच्छा इस फॉर्म में आया तो अपने आप। तो जो भी इस फॉर्म को यूज़ करेगा अपने आप उस पर क्लिक करके ही तो आए होंगे एडिट बटन पे। जब भी एडिट बटन पे प्रेस करेंगे तो पोस्ट की सारी इन्फॉर्मेशन दो हमें। तो ठीक है, अब यहाँ पे क्या करना है, ये आपके टाइटल यूज़ करने का बड़ा ही ईजी सा तरीका है। आप क्या बोलिए कि अगर पोस्ट है ऑप्शनली तो उसका टाइटल यूज़ कर लीजिए, और अगर नहीं है तो एम्प्टी रख दीजिए, क्योंकि इन्फॉर्मेशन आई नहीं है तो इसी तरह से काम मिलेंगे। इसी तरह हमारे पास स्लग की वैल्यू आ जाएगी, तो पोस्ट के अंदर स्लग है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं। कंटेंट को भी हम यही करेंगे कि हमारा जो कंटेंट है यहाँ पे, उस कंटेंट की वैल्यू भी क्या करेंगे, पोस्ट के अंदर कंटेंट है तो यूज़ कर लो, नहीं है तो एम्प्टी दे दो। और उसके बाद एक स्टेटस भी है, स्टेटस स्टेटस भी फील्ड है पोस्ट का, अगर स्टेटस जो भी है वो स्टेटस ले लो, अगर नहीं है तो उसको बाय डिफ़ॉल्ट हम एक्टिव शो कर देंगे। ये लीजिए, बस इतना ही काम था। ओके, डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ तो समझ में आ गई। आ, अब चलते हैं थोड़ा सा और। देखिए सबसे पहली बात तो यहाँ पे है तो कुछ यूज़र डेटा भी चाहिएगा, थोड़ा सा नेविगेशन वगैरह के भी हमारे काम आएगा, तो उसके बारे में भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। नेविगेट तो यूज़ किया है तो उसको बना ही लो, इसमें तो चिंता करने वाली बात ही नहीं है। दूसरी चीज़ हमें चाहिए यूज़र डेटा, तो हम क्या बोलते हैं सीधा का सीधा कि ये कॉन्स्ट लीजिए और यूज़र डेटा मुझे दे दो। अब यूज़र डेटा कहाँ से मिलेगा, हमारे स्टेट के अंदर रखा हुआ है, वहाँ से ले लेते हैं। तो यूज़ सेलेक्टर से बोलते हैं कि यूज़र डेटा मुझे दे दो। ठीक है जी, यूज़र डेटा आपको मिल चुका है यहाँ पे। ओके, यहाँ तक तो ठीक बात है। अब देखिए, अब बात क्या है, सबसे पहली चीज़ तो अगर यूज़र ने फॉर्म सबमिट कर दिया है तो क्या करो। अब यूज़र ने अगर फॉर्म सबमिट कर दिया है तो उसने डेटा पास करा होगा। आपने हमने देख लिया कि जो react हुक फॉर्म है वहाँ पे डेटा मिल जाता है, एक ऑब्जेक्ट जो रजिस्टर करके हम ले लेते हैं, तो वो तो हम ले ही लेंगे। तो पहले एक सबमिट नाम का एक फॉर्म बनाते हैं और देखते हैं अब क्या-क्या चीज़ें किस तरह से आ, काम करेगी। अब दो केसेस हैं, या तो पोस्ट की वैल्यू है ऑलरेडी, अगर है तो अपडेट करो, और अगर पोस्ट की वैल्यू नहीं है तो एक नई एंट्री क्रिएट करो। हाँ जी, तो इस तरह से काम करना पड़ेगा। तो एक बनाते हैं हम यहाँ पे सबमिट, ये हो गया हमारा सबमिट, और सबमिट के अंदर असिंक के अंदर ही सारा डेटा जाएगा, आ, कुछ इस तरह से। ये लीजिए असिंक का डेटा। अब दो केसेस यहाँ पे बनते हैं, एक तो आपके पास पोस्ट है और एक नहीं है। अगर पोस्ट है आपके पास तो क्या करने जा रहे हो, अगर पोस्ट आपके पास है अपडेट ही तो करने जा रहे हो। हाँ जी, तो अपडेट में सबसे पहला काम क्या करेंगे, सबसे पहले फाइल को हैंडल करते हैं। फाइल को हैंडल करने के लिए हमने अपलोड फाइल ऑलरेडी बना रखा है। तो सबसे पहले क्या करो, ले और फाइल को अपलोड कर दो। ठीक है जी, फाइल को अपलोड कैसे करेंगे, जो डेटा है react हुक फॉर्म का यही सबसे बड़ा फ़ायदा है कि हम इस टाइप के फॉर्म्स बना सकते हैं जो कि डेटा एक्सेप्ट करे। अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे बनाते तो बहुत सारा मेहनत लगता है, उसमें बहुत एफर्ट जाता है। तो डेटा आपको डायरेक्टली एक्सेस देता है इन इमेजेस का। तो जितनी भी इमेजेस हैं आपको इस तरह से इमेज मिल जाती है। हमें फर्स्ट इमेज चाहिए, वैसे तो एरे होता है, मल्टीपल इमेजेस भी सपोर्ट होती है, बट हम इस तरह से लेंगे। ठीक है, अगर आपके पास इमेज है तो कुछ करो, और अगर नहीं है इमेज तो कुछ करो। तो क्या करना है, कुछ नहीं करना जी, नल करना है। ठीक है, अगर है इमेज तो क्या करो, तो कुछ नहीं, ऐप राइट की सर्विस यूज़ करो और उसको बोलो कि हम यूज़ करेंगे एक अपलोड फाइल आपकी सर्विस। अब अपलोड फाइल को क्या क्या चाहिए, डेटा चाहिए तो एज इट इज़ डेटा दे दो उसको, डेटा डॉट इमेज, तो यहाँ पे हम दे देंगे अपनी इमेज और इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी, फर्स्ट इमेज ही हमें देनी है। अब ये सब अगर आ गया है तो एक वेरिएबल बना लेते हैं फाइल और उसमें स्टोर कर लेते हैं। ठीक है जी, इतना काम तो हमारे पास हो गया है। अब अगर आपके पास फाइल आ चुकी है तो एक काम करो, इसको भी तो सेव करना ही है। ठीक है जी, और क्योंकि पोस्ट आपके पास ऑलरेडी था पहले से, तो एक इमेज डिलीट भी तो करनी पड़ेगी। चलो अपलोड तो कर दी, अच्छी बात है, बट पुरानी इमेज डिलीट भी तो करो, तो हाँ जी वो भी करनी पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, फाइल, देखिए अब फाइल एक्चुअली में हमारे पास है, मतलब अपलोड हो गई है, तो मैं डेटा का एक डिलीशन का ऑपरेशन यहाँ पे चलाता हूँ। तो ऐप राइट की सर्विस यूज़ करेंगे और उसको बोलेंगे कि एक फ़ाइल डिलीट कर लो। ये डिलीट फाइल इस तरह से है, और क्योंकि पोस्ट का एक्सेस मेरे पास है तो पोस्ट डॉट इमेज। अब पोस्ट डॉट इमेज के अंदर क्या स्टोर कर रहे हैं हम, सारे की सारी जो आपकी फाइल्स है उसका आईडी तो स्टोर कर रहे हैं, और डिलीट करने के लिए यही तो चाहिए था, तो आपकी फाइल डिलीट हो गई है। तो ये आपकी इमेज यहाँ पे हो गई। अच्छा, इसको हम इमेज नहीं बोल रहे एक्चुअली में, डेटाबेस में अगर आपको याद हो तो हमने इसको फीचर्ड इमेज बोला था। तो जो भी आपने इमेज को बोला है उस तरह से बोल दो। तो देखो अब पोस्ट है तो फाइल अपलोड भी हो गई है और डिलीट भी हो गई है। अच्छा, अब पोस्ट को अपडेट भी तो करना पड़ेगा। अब लकीली हमने उसके लिए सर्विस बना रखी है, लेकिन उसको सारा डेटा तो देना ही पड़ेगा। अच्छा, डेटा भी देना पड़ेगा, इतना भी काम नहीं है, लेकिन डेटा भी दे देंगे। चलिए अब यहाँ पे अगर कॉन्फ़िग में जाते हैं और पोस्ट अगर अपडेट वाला सेक्शन जो है, तो आपको ध्यान है ये स्लग भी देना पड़ेगा। स्लग क्या है एक्चुअली में, पोस्ट का आईडी है, उसी से तो स्टोर कर रहे हैं सब कुछ हम, और बाकी इन्फॉर्मेशन भी हमें देनी पड़ेगी। ठीक है जी, दे देते हैं, कोई इतना दिक्कत वाली बात है नहीं। तो क्या करिए, सबसे पहले हम बोल देते हैं इसको डीबी पोस्ट, जो भी आपका मन करे, वेरिएबल का नाम ही है। हम इसको करते हैं अवेट और ऐप राइट की सर्विस यूज़ करते हैं अपडेट पोस्ट की। अब अपडेट पोस्ट में सबसे पहले स्लग चाहिए, तो स्लग कहाँ से मिलेगा, पोस्ट डॉट ये डॉलर I D, ये डॉलर I D हमारा सारा काम कर देगा। ठीक है, इस तरह से वैल्यू आ गई और इसका ये भी क्लोज हो गया। अब इसके अंदर और वैल्यूज़ क्या क्या दोगे, कुछ भी नहीं करना है, सीधा स्प्रेड कर दो डेटा को, क्योंकि फील्ड इस तरह से बनाएंगे कि सारा काम हो जाएगा। बस एक फील्ड ओवरराइट करना पड़ेगा आपको। कौन सा फील्ड, ये फीचर्ड इमेज वाला, क्योंकि बाकी सब तो मिल जाएगा आपको, लेकिन इमेज अपलोड करके एक डेटा आ चुका है आपके पास, तो इस फील्ड को तो ओवरराइट करना पड़ेगा। तो इस फील्ड को हम क्या बोलेंगे कि फीचर्ड इमेज को कैसे सेट कर दो कि अगर फाइल है, जो कि है हमारे पास यहाँ पे होपफुली, अगर फाइल है तो फाइल की आईडी यहाँ से ले दो, सीधा का सीधा फाइल के अंदर से जो उसका आईडी मिलेगा वो क्या होगा, यूनिक इमेज का आईडी होगा, वही तो स्टोर करा रहे हैं हम। और इसको क्या करो, पोस्ट डॉट फीचर्ड इमेज के अंदर आप डाल दो। अच्छा, यहाँ से तो ये वाला पार्ट एक्चुअली में गलत है कि देखिए अगर फाइल है तो उसकी आईडी हम फीचर्ड इमेज में डाल देंगे, अगर नहीं है तो अनडिफाइंड कर देते हैं अभी के लिए। वैसे तो ये एरर केस हमें और अच्छे से हैंडल करना चाहिए था, बट ठीक है, इतने में भी काम हो जाएगा हमारा। ठीक है जी, ये आपके पास डीबी पोस्ट आ गया है। अब डीबी पोस्ट अगर आ गया है आपके पास में और सक्सेसफुली सब काम हो गया है तो यूज़र को नेविगेट भी करा दो। ठीक है जी, ये भी करा लेते हैं। तो यहाँ पे हम बोल देते हैं डीबी पोस्ट, जो भी आपने वेरिएबल में स्टोर करा था उसको जो भी नाम दिया था। ठीक है जी। अच्छा जी, अब आपको क्या प्रॉब्लम है? आ, आपको प्रॉब्लम है एक कॉमा से।
ठीक है, यहाँ पे एक कॉमा हम ऐड कर देते हैं, वैसे तो नहीं होना चाहिए था बट ठीक है, कॉमा अगर आपको चाहिए तो दे देते हैं। <laughs> ठीक है, अब क्या करो, यूज़र को नेविगेट करा दो। नेविगेट कहाँ पे कराना है उसको? नेविगेट कराना है बैकटिक, जहाँ पे भी वो है, अभी एडिट कर रहा था तो वहाँ से स्लैश पोस्ट स्लैश और बाकी तो हमारा एज it is save है। डीबी पोस्ट से आपको आईडी मिल जाएगा तो वहाँ पे हम रीडायरेक्ट करा देंगे। अच्छा जी, ये सारा काम तो हो गया हमारा कि ठीक है, इतना तो समझ में आया अब हमें, लेकिन ये जो सारा काम आप कर रहे थे इसको भी यहाँ पे एक लाइन ब्रेक दे देते हैं, ठीक है, और इसको हम यहाँ ले लें, ठीक है। अब देखिए ये जो सारा काम था ये तो तब था जब पोस्ट इफ़ था कि हाँ भाई पोस्ट है आपके पास में, तो पोस्ट है वो तो अच्छी बात है, लेकिन अगर पोस्ट नहीं है तब क्या करेंगे उस सीन के अंदर? हाँ जी, वो भी देखना पड़ेगा हमें। तो अगर पोस्ट नहीं है तो एक्चुअली में काम थोड़ा सा आसान है, थोड़ा सा तो नहीं बट हाँ थोड़ा आसान ही मान लो उसको। एल्स केस इसका हम लिखते हैं, एल्स केस। अच्छा यहाँ पे भी प्रॉब्लम है, कॉमा एक इसको भी चाहिए। एक्चुअली में शायद हम कुछ गलत जगह लिख रहे हैं, पहले वो भी देखना पड़ेगा कि एल्स केस हम कहाँ पे लिख रहे हैं। एक ब्रैकेट इसका आ गया, तो चलिए एक सेकंड में देख लेता हूँ कहाँ पे मिस्टेक है। हाँ जी, तो थोड़ा सा करली ब्रेसेस वगैरह का इशू हो गया था। एक्चुअली में हमने ये अपडेट पोस्ट जो है इसको हमने क्लोज नहीं करा था, तो अपडेट पोस्ट को हमने क्लोज कर दिया। उसके बाद जब पोस्ट वोस्ट का सारा काम हो गया तो हमने यहाँ पे if else लगा के नेविगेट कर दिया है कंडीशनली, ठीक है। अब हम बात कर सकते हैं हमारे एल्स क्लॉज की। तो इफ़ हमारा यहाँ पे एंड हो रहा है और यहाँ पे हम एल्स लिख सकते हैं अब, ठीक है, छोटा सा ही कॉन्सेप्ट है बट हाँ ठीक है। अच्छा एल्स केस में क्या है, एल्स केस में आपके पास पहली चीज़ तो ये है कि आपके पास कुछ अपडेट करने को नहीं है। आ, मतलब एक यूज़र नया फॉर्म क्रिएट करना चाहता है, तो ठीक है, नया फॉर्म क्रिएट करना चाहता है तो पहले तो फाइल उसने दे दी होगी, तो फाइल अपलोड करो। पहले काम फाइल अपलोड का क्या करो, आ, अच्छा रहता है। तो हम क्या करते हैं, एक कॉन्स्ट ले लेते हैं फाइल। अब तो हमें पता ही है क्या करना है, फाइल ये तो वेरिएबल में स्टोर करेंगे और हमें पता है कि डेटा के अंदर इमेजेस हमें मिल जाएगी इस तरह से। ठीक है, डेटा के अंदर इमेज मिल जाएगी, लेकिन अब आपको कुछ कंडीशनली चेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यूज़र से हम सीधा का सीधा ही फाइल अपलोड यहाँ पे अगर है फाइल, वैसे तो अगर चेक कर लेंगे तो और अच्छी बात है, बट ठीक है आप समझ गए, तो मैं डायरेक्ट ही अब इसको कर देता हूँ। अगर आपको लगे कि नहीं अभी मुझे चेक करना है कि फाइल है या नहीं है तो उस हिसाब से आप देख लीजिएगा, मैं डायरेक्ट ही लिख देता हूँ यहाँ पे। तो ऐप राइट की सर्विस यूज़ कर लेते हैं, फाइल अपलोड और डेटा इमेज। अच्छा यहाँ पे आप एक छोटा सा टू do लिख सकते हो कि आपको क्या करना है, इस फंक्शनैलिटी को चेक करना है। तो ये वाला ज़्यादा बेटर अप्रोच है कि फाइल है तो अपलोड करो। तो आपको ये का ये कॉन्सेप्ट इस ऐप को इम्प्रूव करना है, ठीक है। आ, सोच समझ के करिएगा कि होना भी चाहिए नहीं होना चाहिए, आर्ग्यूमेंट दीजिएगा, ऐसा नहीं कि बस बोल दिया तो कर दिया, आर्ग्यूमेंट दीजिए, होना चाहिए नहीं होना चाहिए, अगर होना चाहिए तो क्या फ़ायदा होगा, तो सारे आर्ग्यूमेंट्स दीजिए आप यहाँ पे, तभी तो एक अच्छे डेवलपर बनोगे, वरना तो फिर वही ट्यूटोरियल हेल में आ जाओगे, रट्टा मार रहे हो, मैं जो लिख रहा हूँ एज it is लिख रहे हो। ऐसा मत करना, सोच समझ के तर्क दो, तर्क अच्छी चीज़ है।
ठीक है जी, अब नेक्स्ट चलते हैं। इफ़ कंडीशनल में चल देते हैं कि अपने पास फ़ाइल अगर है तो क्या करना है, फ़ाइल अगर नहीं है तो क्या करना है, नहीं है तो कुछ आगे बढ़ना ही नहीं होता वैसे तो। ठीक है, आ, तो फ़ाइल हमारी कंपलसरी चीज़ है वैसे तो। आ, तो सबसे पहले क्या करते हैं, फ़ाइल की आईडी ले लेते हैं। फ़ाइल की आईडी कैसे मिलेगी, फ़ाइल डॉट और यहाँ पे सब कुछ डॉलर आईडी होता है। जैसे मोंगो डीबी में कभी देखोगे तो हर चीज़ अंडरस्कोर आईडी होती है, यहाँ पे डॉलर आईडी है। इसको स्टोर करा देते हैं और इसको बोल देते हैं field ID, file ID, field क्या, फ़ाइल आईडी, ये लीजिए फ़ाइल आईडी, क्या लिख दिया ये, फ़ाइल आईडी, ये लीजिए, ठीक है। फ़ाइल आईडी मिल गई है। अब इस फ़ाइल आईडी के अंदर क्या करो, आपके जो डेटा है उसके अंदर हमारे पास ये फीचर्ड इमेज है, उसके अंदर फ़ाइल आईडी को अपडेट कर दीजिए। ठीक है जी, डेटा की एक प्रॉपर्टी तो अपडेट कर दी। अब एक प्रॉपर्टी अपडेट कर दी तो बची हुई सारी प्रॉपर्टीज़ को सीधा सेंड कर दो। तो सेंड करने के लिए वही अवेट लगाना पड़ेगा, ऐप राइट की सर्विस यूज़ करनी पड़ेगी और क्रिएट पोस्ट के अंदर सारा का सारा डेटा देना पड़ेगा। अब यहाँ पे डेटा हम जो दे रहे हैं ना, उसको डेटा को हम इस तरह से ना देखें एक्चुअली में, क्योंकि इस तरह से डेटा देंगे तो शायद कुछ प्रॉब्लम हो जाए। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसका एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं और इसको स्प्रेड आउट करते हैं। ये लीजिए डेटा। अब ये स्प्रेड आउट इसलिए किया है क्योंकि आपके पास एक्चुअली में जो फॉर्म्स बनेंगे वहाँ पे कभी भी आपके पास यूज़र डेटा नहीं होगा। आ, तो यूज़र आईडी भी तो वहाँ पे एक फील्ड बना रखा है, वो भी तो देना ही पड़ेगा। तो उसके अंदर क्या करते हैं, यूज़र डेटा से यूज़र आईडी। अच्छा जी, आ, ये तो ठीक है यूज़र डेटा से ले लिया, लेकिन ये यूज़र डेटा है कहाँ पे? यूज़र डेटा तो कहीं है ही नहीं हमारे पास में अभी। हाँ, अगर आपने गौर से देखा हो तो हाँ, हम स्टोर से ले आए थे यूज़र डेटा। ठीक है, तो यूज़र डेटा से हमने आईडी निकाल ली। तो अपने फील्ड्स का ध्यान रखिए कि कहाँ पे क्या फील्ड्स हैं, किस तरह से हैं। अब देखिए इसको स्टोर कर लेते हैं एक वेरिएबल में। ठीक है जी, आ, तो इसको बोल देते हैं कॉन्स्ट, क्या नाम दे इसको, डीबी पोस्ट ही दे देते हैं। तो ये लीजिए डीबी पोस्ट, ये लीजिए। अच्छा जी, अगर ये सारा काम हो गया है और आपके पास डीबी पोस्ट आ गया है तो यूज़र को रीडायरेक्ट भी करा दो। ठीक है जी, तो यूज़र को डीबी पोस्ट नेविगेट करा दिया post DB post dot dollar ID. तो ये लीजिए यूज़र हो गया है पोस्ट आपका सीधा काम। ओके, थोड़ा सा यहाँ पे स्पेसिंग ले लेते हैं, ये लीजिए। ओके, तो इतना काम हो गया हमारे पास सबमिट के अंदर। तो काफ़ी काम किया हमने सबमिट के अंदर, बट एक्चुअली में कॉम्प्लेक्स नहीं था, काम तो काफ़ी है बट कॉम्प्लेक्स नहीं था। अच्छा, ये कर्ली ब्रेसेस क्यों है यहाँ पे? ओके, यहाँ पे भी इशू है हमारे पास कर्ली ब्रेसेस में। ओके, तो इसको हटा दें तो एक्चुअली में नहीं काम होगा। और यहाँ पे भी कुछ हम मिस कर रहे हैं, होपफुली हमने मिस कर दिया है कुछ ना कुछ तो, या फिर हमने रजिस्टर की वैल्यू ली थी, यहाँ पे ले ली, फॉर्म के बाद हमने एक करली ब्रेसेस और इस फॉर्म का वैल्यूज़ ऐड। तो एक बार इसको भी मैं छोटा सा डिबग कर दूँ, थोड़े से इश्यूज हो रहे हैं आज।
हाँ जी, तो ये भी सॉल्व हो गया है। आ, कुछ भी नहीं, एक करली ब्रेसेस यहाँ पे एक्स्ट्रा था, उसको हटाया। कई बार ऐसा होता है कि कम हो जाते हैं, कई बार ज़्यादा हो जाते हैं। हाँ, समझाते हुए कई बार Code लिखते हैं तो ऑब्वियस ही बात है ऐसा हो ही जाता है। इनफैक्ट प्रोडक्शन में भी जो लोग लिखते हैं हो ही जाता है। आ, कोई बड़ी बात नहीं है, छोटे मोटे प्रॉब्लम्स है, आते रहते हैं, सॉल्व कर देते हैं। अच्छा, अब एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट देखते हैं। ये नया जो कॉन्सेप्ट है ना, ये आपको हेल्प करेगा चीज़ों को एक्चुअली में इंटरव्यूज़ क्लियर करने में भी। ओके, ये जो नेक्स्ट हम मेथड बना रहे हैं ये है हमारा स्लग ट्रांसफॉर्म। ट्रांसफॉर्म, ठीक है। अब ये स्लग ट्रांसफॉर्म क्या करता है, आ, दो इनपुट फील्ड है हमारे पास में, एक टाइटल और एक स्लग। टाइटल को वॉच करना है और स्लग के अंदर वैल्यू जनरेट करनी है। अगर कहीं पे भी यूजर स्पेस देता है तो स्पेस को कन्वर्ट करना है डैश में, तो वो तो रिप्लेस से हो जाएगा। रेजेक्स से हम देख लेंगे कि यूज़र ने कोई नंबर दिया है, डिजिट दिया है या स्पेस दिया है, कुछ इस तरह से करके हम वहाँ पे काम कर देंगे। आ, बड़ा ही बेसिक है, इतना ज़्यादा भी कॉम्प्लेक्स नहीं है, कर सकते हैं काम हमारा। और दो तीन तरीके से ऑप्टिमाइज भी कर सकते हो इसको आप, बट एक्चुअली में ये आपको हेल्प करेगा ये ये सब चीज़ें सीखने के लिए कि किस तरह से स्लग ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है। अभी तो सिर्फ बेसिक फंक्शनैलिटी लिखेंगे, आ, किस तरह से वॉच होता है, क्या होता है, वो यूज़ इफेक्ट में जाएगा, क्योंकि डिपेंडेंसीज है ना वहाँ पे चेंज हो रहा है इस तरह से। आ, तो सबसे पहले यूज़ कॉल बैक ले लेते हैं, वैल्यू आपको मिल जाएगी यहाँ पे। तो ठीक है, ये करली ब्रेसेस हो गए हमारे पास में, और यहाँ पे भी इसको एंड कर देते हैं और पेरेंथीसिस। तो होपफुली अभी तक तो कोई एरर नहीं है हमारे पास में, तो ये स्लग ट्रांसफॉर्म हो गया। अब देखिए यूज़ कॉल बैक के पास भी एक्चुअली में डिपेंडेंसी एरे होते हैं कि इस पर कुछ भी डिपेंडेंसी हो तो कर लीजिए। अभी हमें उसकी नीड नहीं है, जस्ट फॉर सिंटैक्स सेक्स बता रहा हूँ कि हाँ होती है ऐसी वैल्यूज़। तो स्लग ट्रांसफॉर्म में करना क्या है, तो स्लग ट्रांसफॉर्म में करना क्या है कि आपके पास जब भी इसको स्लग ट्रांसफॉर्म को यूज़ करोगे तो आप वैल्यू पास ऑन करोगे। ठीक है, अभी सिर्फ इतना ही काफ़ी है। तो इफ़ कंडीशन के अंदर बोलता हूँ कि अगर वैल्यू है वहाँ पे, और वैल्यू का टाइप भी चेक कर लेते हैं कि वैल्यू का जो है हमारे पास में टाइप ऑफ लिख लेते हैं सीधे ही। ये चेक करना ज़रूरी है एक्चुअली में। टाइप ऑफ वैल्यू अगर स्ट्रिंग है तो क्या करो, आ, इसने बोला है कि value to lower case, replace spaces, ये भी चलेगा जो सजेशन में हमें आया है। एक और मैं आपको तरीका बता देता हूँ कि किस तरह से वैल्यूज़ को आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आपने स्लग रिटर्न कर दिया, मैं डायरेक्ट ही स्लग रिटर्न करके आपको ये सिंटैक्स दिखा देता हूँ एक बार। तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा अगर आपको यूज़ करना है तो, या फिर आप ये भी कर सकते हैं कि आप क्या करो, सीधे ही रिटर्न कर दो एक वैल्यू को। उस वैल्यू को कैसे कैसे मॉडिफाई करना है, पहले तो उसको ट्रिम कर दो। ठीक है जी, ये वैल्यू हो गई है ट्रिम। अब यहाँ पे ले लेते हैं इसको, तो ठीक है जी, वैल्यू ट्रिम हो गई। उसके बाद सारी वैल्यू को लोअर केस में कन्वर्ट कर दो, तो हम इसको कर देते हैं डॉट टू लोअर केस। ये लीजिए, लोअर केस में भी कन्वर्ट हो गई। अब क्या करना है, अब यहाँ पे आप एक रेजेक्स यूज़ कर सकते हो। देखिए सजेशन में मिला हुआ है रेजेक्स, वैसे तो आप चाहो तो उसको यूज़ कर सकते हो। मैं आपको दो रेजेक्स यहाँ पे सजेस्ट करता हूँ। अगेन रेजेक्स मैंने नहीं लिखे, चैट जीपीटी से लिखवाए हैं। <laughs> रेजेक्स बहुत सालों पहले लिखते थे, अब लिखने का कोई मन नहीं है। तो यहाँ पे हम रिप्लेस मेथड है। अभी रिप्लेस मेथड तो हमें पता है, ये तो बेसिक कोर javascript का मेथड है।
ये लीजिए आपका रिप्लेस मेथड। अब रिप्लेस मेथड के अंदर आप कोई भी पैटर्न मैच कर सकते हो। तो थोड़ा सा javascript आपको पढ़ा देते हैं, ज़्यादा तो नहीं। आ, तो ये है बेसिकली ग्लोबल मैच हम कर रहे हैं। आ, एक स्क्वायर ब्रैकेट लेते हैं ताकि जो पूरा पैटर्न है उसका हम आ, पूरा एक कॉम्बिनेशन मैच कर रहे हैं। और हम इसको क्या करते हैं, एक निगेट दे देते हैं। ये निगेट साइन होता है, मतलब इसको मत मैच करना, जैसे आपका एक्सक्लेमेटरी होता है वैसे रेजेक्स में ये निगेट साइन होता है। तो ए टू जी आपने मैच कर दिया, ठीक है जी। Capital A to capital G match कर लिया, डैशेस मतलब रेंज होता है यहाँ पे, तो ठीक है जी। स्लैश डी मतलब डिजिट्स और आप स्लैश एस मतलब स्पेसेस। तो इनमें से कोई भी वैल्यूज़ अगर आती है तो उसको छोड़ के हम सबको डैश कर देंगे। तो इसका मतलब हुआ कि कोई डॉलर साइन आपने दिया, कोई एक्सक्लेमेटरी दिया, तो उन सबको हम कर देंगे। लेकिन आप देखिए स्पेसेस भी मैच कर रहे हैं अब यहाँ पे। आप चाहें तो इस तरह से भी कर सकते हैं कि इनके अलावा सबको ही कर देना, तो स्पेस भी हो सकता है उसमें मैच हो जाए। तो हम क्या कर सकते हैं, दो तरीके, या तो इस तरह से लिख दें या फिर आप सबको मैच कर लीजिए स्पेसेस वगैरह। ये ऑलमोस्ट सभी को मैच कर दिया। अच्छा, इसमें क्या करो, एक प्लस भी यहाँ पे लगा दो। इससे क्या है कि और जितने भी हैं जो सब कैरेक्टर्स वगैरह हैं, निगेट वाले तो रह जाएंगे, बाकी सबको ये कन्वर्ट कर देगा। हाँ जी, इसको याद नहीं किया जा सकता, मैंने भी चैट जीपीटी से देखा है, मुझे भी कोई सपना नहीं आया, ये मुझे भी याद नहीं रहता, ठीक है। <laughs> ओके, फर्दर अगर आप ये यूज़ करते हो तो आपको एक और रिप्लेस लगाना पड़ेगा कि जितने भी ये जो हैं यहाँ पे प्लस लगाने की ज़रूरत नहीं है। uh, आप स्पेसेस हैं ग्लोबली, आप सारे स्पेसेस को देखो और उसकी जगह डैश लगा दो, तो ये भी चलेगा। uh, दो मेथड है आपके पास, या तो यहाँ से स्लैश हटा दो और काम कर लो, या फिर इस तरह से, या फिर पहला वाला जो मेथड आपने स्क्रीनशॉट लिया था उस पर काम कर लो। आ, हाँ जी, मेथड्स हैं काफ़ी सारे हैं <laughs> तो वैल्यूज़ आ जाती है इस तरह से। अच्छा ठीक है, ये वैल्यूज़ तो हमारे पास में आ गई है कि ठीक है, अगर वैल्यूज़ हैं हमारे पास में तो हम रिटर्न कर सकते हैं। इनफैक्ट हमें इस कर्ली ब्रेसेस की भी ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, इसको भी हटा देते हैं क्योंकि सिंगल लाइन का ही तो काम है, तो सीधे रिटर्न हो रही है वैल्यूज़, तो इस तरह से हम कर देते हैं। अच्छा, इस सिंटैक्स को भी देखेंगे क्या क्या आपके इश्यूज आ गए। कर्ली ब्रेसेस, हाँ जी अभी ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया हमारा एक सिंगल लाइन का स्टेटमेंट, क्योंकि रिटर्न डायरेक्ट ही है, तो इसको इस तरह से मान लो कि ये इस तरह से दिया है, हाँ थोड़ा सा देखने में अच्छा लगता है तो इस तरह से मैंने लिख दिया यहाँ पे। अच्छा, अगर ये सब नहीं है तो क्या रिटर्न करना है, तो भी एक चीज़ रिटर्न करनी है, वरना प्रॉब्लम आएगी आपके पास, तो रिटर्न कर दो एम्प्टी स्ट्रिंग को। ओके, बड़ा इंटरेस्टिंग मेथड है, थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाया हमने, लेकिन अब इस इंटरेस्टिंग मेथड को यूज़ कैसे करना है वो है इंटरव्यू क्वेश्चन। ओके, तो चलिए वो बताते हैं। ये एक्चुअली थोड़ा सीनियर लेवल पे ही है इंटरव्यू क्वेश्चन, बट ठीक है फिर भी आपको बताते हैं। react में से हम ये यूज़ इफेक्ट यूज़ कर लेते हैं। यूज़ इफेक्ट हम लेके आए थे क्या? यूज़ इफेक्ट तो नहीं लाए, तो ठीक है react dot use effect use कर लेते हैं। ये लीजिए करली ब्रेसेस और ये आपका डिपेंडेंसी एरे, ये लीजिए, और यहाँ पे आपका ये करली ब्रेसेस, एटलीस्ट सिंटैक्स तो ठीक है अब। ओके, अब डिपेंडेंसी एरे में क्या क्या है पहले तो वो देखते हैं। ठीक है, डिपेंडेंसी एरे में क्या है, देखिए एक तो है आपका वॉच, वॉच जिसके साथ भी लगा है उसके साथ, अगर उसमें कोई भी चेंज आए तो उसको, तो वॉच कहाँ लगेगा, ऑब्वियसली बात है हम रजिस्टर वगैरह जो सब लगाएंगे अभी इनपुट फॉर्म, तो उसमें हमारा जो टाइटल वैल्यू उस पर हम वॉच लगा देंगे। कैसे लगाते हैं वो भी देख लेंगे। अ, उसके अलावा हम स्लग ट्रांसफॉर्म भी यहाँ पे लिख देते हैं कि आपका जो स्लग ट्रांसफॉर्म मेथड है इस पर भी नज़र रखो, इसको ऑप्टिमाइज़ भी करेंगे अभी हम। और एक सेट वैल्यू, इसको भी, इसके अंदर भी कोई भी चेंजेस आते हैं तो उस हिसाब से हम काम करेंगे। अच्छा ठीक है, इनका तो डिपेंडेंसी तो हो गया। चलिए अब बनाते हैं हम यहाँ पे एक चीज़ इंटरेस्टिंग। अच्छा अब क्या है, किस तरह से वैल्यूज़ देखी जाती है और कैसे लिखी जाती है वहाँ पे, वो देखिए बड़ा इंटरेस्टिंग सिंटैक्स है। तो हम बनाएंगे एक सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन, अब ये सब्सक्रिप्शन कैसे बनेगा? सब्सक्रिप्शन बनता है आपके वॉच मेथड से। आ, वैसे तो और भी तरीके हैं सब्सक्रिप्शन बनाने के लिए और उनको बाद में अनसब्सक्राइब वगैरह करने के लिए। एक्चुअली में जो भी मेथड आप यहाँ पे रन करते हैं उसको आप एक सब्सक्रिप्शन नाम के वेरिएबल में होल्ड कर सकते हैं। अगर आपने कोई और भी मेथड बनाया है या कॉल किया है यहाँ पे, उसको किसी वेरिएबल में स्टोर कर लो। अब वेरिएबल में जैसे मान लीजिए ये वॉच है, अभी तो इस वॉच मेथड का कोई एम्फेसिस है नहीं इतना, ये लॉगिन भी हो सकता था। तो यहाँ पे आके आप बाद में क्या करते हो, एक लास्ट लाइन हम लिखते हैं इस तरह से, रिटर्न के अंदर एक कॉल बैक आपको मिलता है react यूज इफेक्ट के अंदर, और हम लास्ट में एक लिखते हैं सब्सक्रिप्शन डॉट अनसब्सक्राइब। ये क्या होता है, थोड़ा सा मेमोरी मैनेजमेंट होता है, थोड़ा सा ऑप्टिमाइजेशन यहाँ हो जाता है। ये अक्सर इंटरव्यू में पूछा जाता है कि आपने एक यूज इफेक्ट लिया, वहाँ पे एक मेथड कॉल करा, तो आपने, अ, उसको ऑप्टिमाइज़ कैसे कर सकते हो। तो वहाँ पे क्या करो, उसको सिर्फ एक वेरिएबल में स्टोर कर लो, उसका नाम सब्सक्रिप्शन देने की ज़रूरत नहीं है, सुपरमैन भी दे सकते हो, बट सब्सक्रिप्शन ही देना <laughs> ज़्यादा अच्छा लगता है। तो वहाँ पे आप रिटर्न के अंदर एक कॉल बैक कर सकते हो और उसको अनसब्सक्राइब कर सकते हो, ताकि वो खुद ही अपने आप में घूम के ना रह जाए बार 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 कॉल होने के लिए। तो इस तरह से हम काम कर सकते हैं। ठीक है जी। अब ये वॉच क्योंकि हमें react हुक फॉर्म से मिला हुआ है तो इसके अंदर भी एक कॉल बैक आपको मिलता है। ये लीजिए कॉल बैक काफ़ी जगह मिलेगा कॉल बैक तो आपको। अब यहाँ पे क्या करते हैं, हमारे पास एक तो वैल्यू मिलेगी हमें, और वैल्यू के बाद एक और हमें यहाँ पे नेम भी मिल जाएगा। आ, किस तरह से मिलेगा वो हम जब फॉर्म बनाएंगे तब हम देखेंगे उसको थोड़ा सा और। ओके, यहाँ पे आ गया। तो अब क्या करना है, इफ़ हमारे पास जो नेम है वो टाइटल है, क्योंकि पूरा का पूरा फॉर्म ही चाहिए हमें, और फॉर्म के अंदर ध्यान है डॉट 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 रजिस्टर लिख रहे थे तो सारी वैल्यूज ही आ रही थे। तो जहाँ पे टाइटल है वहाँ पे हम क्या करेंगे, एक सेट वैल्यू यूज़ करेंगे। सेट वैल्यू कहाँ पे सेट करनी है, स्लग के अंदर इनपुट फील्ड देंगे, उसका नाम स्लग रखेंगे। वैल्यू क्या करनी है, इस वाले फील्ड के अंदर वैल्यू आपको ये वाली फील्ड करनी है, जो कि हमें स्लग ट्रांसफॉर्म हमने जो मेथड बनाया उससे वैल्यू मिलेगी। uh, हाँ जी, काफ़ी कुछ है इंटरेस्टिंग। अच्छा, यहाँ पे क्या करना है, जो वैल्यू है ना, अभी तो आपको सारी वैल्यूज़ यहाँ पे मिली हुई है, लेकिन वैल्यू में से ये निकालना भी तो पड़ेगा, टाइटल वाला कौन सी वैल्यू है, क्या करना है। तो हाँ, यहाँ से सिर्फ स्लग फॉर्मेट, तो इसलिए कहता हूँ सजेशंस हमेशा ज़्यादा अच्छे नहीं होते, आ, क्योंकि जो वैल्यू है वो एक्चुअली में एक ऑब्जेक्ट है यहाँ पे, तो टाइटल वैल्यू आपको ले ली। अच्छा, उसके अलावा यहाँ पे एक और ऑप्शन होता है कि वैलिडेट उसको करना है नहीं करना, तो वहाँ पे भी आप वैलिडेशन लगा सकते हो, थोड़ा सा हम वहाँ भी देख लेंगे। एक और ऑब्जेक्ट पास हो सकता है, तो ये आपका वैलिडेट, ये वैलिडेट वैलिडेट नहीं है उसका नाम I think should validate है। Should validate true okay तो शुड वैलिडेट ट्रू और इस करली ब्रेसेस की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आई uh, थिंक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपके ऊपर से जा रहा होगा ये uh, मानता हूँ थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट है बट थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स करना भी था। uh, तो ठीक है ये तो हो गया हमारा बेसिक। अब देखिए अब नेक्स्ट क्या काम है हमारे पास में? uh, अभी तो चालीस मिनट ही हुए हैं थोड़ा सा और कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो फॉर्म है ना उस फॉर्म को मैं आपको डायरेक्ट ही बना देता हूँ क्योंकि फॉर्म हमने काफ़ी बार एक्चुअली में पढ़ लिया है तो अब फॉर्म के ऊपर ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं आपको डायरेक्ट ही फॉर्म दे देता हूँ ताकि आप उस फॉर्म को समझ भी लें और हम वैल्यूज़ के बारे में डिस्कशन भी कर लें। फॉर्म के अंदर इतना कुछ खास है नहीं। फॉर्म को देखिए दो पार्ट में डिवाइड करा गया है, left part right part. Left part हमारा टू थर्ड ले रहा है और राइट पार्ट जो है हमारा वो बचा हुआ वन थर्ड ले रहा है। तो एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो लेफ्ट साइड वाले फॉर्म में देखिए हमारे पास पहला है इनपुट, ये वो सेम फील्ड है, exactly same label, place holder, class name, exactly same काम है। डॉट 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 रजिस्टर लिया और बोला टाइटल लो, रिक्वायर्ड ट्रू कर दिया, ठीक है। इस फॉर्म का, इस इनपुट फील्ड का नाम आपने रजिस्टर लिख लिया। दूसरा इनपुट फील्ड जो है हमने यहाँ पे लिया है, इसका नाम स्लग है। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात है, देखिए सबसे पहले तो इसका नाम स्लग ही देना क्योंकि इसी के बेसिस पे हम काम कर रहे हैं। और इसके अंदर ऑन इनपुट दिया है कि इसका इनपुट कैसे आएगा, एक इवेंट कॉल करेगा। इवेंट के अंदर हमने क्या करा है, एक सेट वैल्यू कॉल करा है। सेट वैल्यू क्या करेगी, स्लग पे ही कॉल करेगी। तो ये लेबल हमारा स्लग है, यहाँ पे भी नाम हमने रजिस्टर का स्लग दे रखा है। तो इसमें हमने क्या करा है, slug transform event dot target dot value और शुड वैलिडेट. तो बस इतना सा काम है और इसके अंदर ऑटोमेटिकली वैल्यू फुल होती जाएगी। क्यों? क्योंकि आपने यहाँ पे भी काम किया है, सेट वैल्यूज़ को काम किया है, ट्रांसफॉर्म की वैल्यूज़ फिल करी है। तो जैसे जैसे वहाँ पे वैल्यूज़ फिल होती जाएगी उसको हम वॉच करते रहेंगे टाइटल को। तो ऑटोमेटिकली तो टाइटल को वॉच कर रहे हैं हम और यहाँ पे वैल्यूज़ हम यहाँ पे ऐड करे जा रहे हैं, ठीक है जी। उसके बाद आपने एक आर टी लिया, आर टी हमने बनाया था, हमने देखा ही था, वो कंट्रोल हमने एज इट इज़ पास कर दिया तो वैल्यूज़ हमें मिल जाएगी। और उसके बाद क्या करा है हमने यहाँ पे, दूसरा इनपुट फील्ड है, फीचर्ड इमेज वाला है, तो यहाँ पे हमने बोल दिया कि इमेजेस चाहिए, तो हमने इमेज नाम बोल दिया और रिक्वायर्ड चाहिए कि पोस्ट नहीं होना चाहिए या कुछ इस तरह से, पोस्ट रिक्वायर्ड है तो पोस्ट नहीं होगा बिना इस इमेज के। एक्सेप्टेंस भी दे दी कि इमेज हमें पी एन जी, जेपैग ये सारी इमेजेस चाहिए और टाइप यहाँ पे हमने फाइल दिया है, ऑटोमेटिकली ये फॉर्म आपका हैंडल कर लेगा। और दूसरी जो चीज़ दी हमने, ये पोस्ट्स पे डिपेंड करते हुए हमने कुछ ऑप्शंस यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए कि बाय डिफ़ॉल्ट कौन सा ऑप्शन देना है, स्टेटस कौन सा देना है, क्या उसी तरह से सिलेक्शन दे दिया और फाइनली अपडेट बटन देना है कि सबमिट बटन देना है ये। आ, तो ये हो गया हमारा फाइनल काम कि किस तरह से पोस्ट फॉर्म बनेगा। आ, ये वीडियोस काफ़ी बार देखने पड़ेंगे क्योंकि आपको काफ़ी टाइम लगेगा इन सारी चीज़ों को समझने में। लॉजिक बहुत सारा है क्योंकि एक फुल फ्लेजेड एप्लीकेशन है, कोई टॉय एप्लीकेशन हम बना नहीं रहे हैं, प्रोडक्शन ग्रेड एप्लीकेशन है, फुल फ्लेजेड डेटा सारा हैंडल हो सकता है। तो एक बार आपको काफ़ी इसको दोबारा से देखना पड़ेगा, काफ़ी कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट है मानता हूँ, बट यही चीज़ है जो एक्चुअली में प्रोडक्शन ग्रेड के अंदर आती है। इंटरनेशनल ऑडियंस वगैरह सब इसी को पढ़ते हैं, दो बार तीन बार चार बार देखते हैं और यहीं से एक्चुअली में वैल्यूज़ वो डिराइव करते हैं। हमारे यहाँ पे आदत हमें ये है कि एक बार देखा नहीं समझ आया, ओके अब नहीं देखना दोबारा। बाहर के लोग इसको छोड़ते नहीं हैं, हमें भी वही टेक्निक अपनानी है, छोड़ना नहीं है, समझना है। दो बार तीन बार Discord पे डिस्कशन करेंगे, बट पूरा प्रोजेक्ट समझ के ही रहेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर।